Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही important topic reciprocal lattice to FCC lattice के लिए सॉल्व करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग बीसीसी और सिंपल क्यूबिक के लिए सॉल्व कर चुके हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, एफसीसी भी एक तरीके से क्यूबिक ही होता है, क्योंकि इसका नाम होता है फेस सेंटर्ड cubic lattice. यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जैसे कि मान लीजिए आपके पास डायरेक्ट lattice दिया हुआ है जिस पे हम ट्रांसलेशन ऑपरेशन लगाते हैं R N is equal to N one A one plus N two A two plus N three A three. यहाँ पे A one A two A three क्या है, प्रिमिटिव वेक्टर्स होते हैं A one A two A three. जैसे कि यहाँ पे फेस सेंटर्ड cubic है, तो फेस सेंटर्ड cubic स्ट्रक्चर क्या होता है कि जैसे कि आपके कॉर्नर्स पे पॉइंट होते हैं, lattice पॉइंट कॉर्नर्स पे होते हैं इस तरीके से, साथ ही साथ हर फेस पे एक lattice पॉइंट होता है, यानी कि इस फेस पे, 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 मतलब छः फेस होते हैं टोटल क्यूब के। तो छः छः फेस पे पॉइंट्स होते हैं और कॉर्नर पे भी होते हैं, उसको हम कहते हैं एफ सी सी। तो यहाँ पे डायरेक्ट lattice मतलब कि A one A two A three vector आपको मान लीजिए पता है, तो आपको B one B two B three vector आपको निकालना है। तो यहाँ पे मैं आपको फॉर्मूला पहले लिख देता हूँ कि B one B two B three आप कैसे निकालेंगे। और ये क्यूब है तो इसकी साइड मान लेते हैं, चलिए ए मान लेते हैं। अब सारी साइड ए होंगी क्योंकि क्यूब की साइड क्या होती है, सारी बराबर होती हैं। तो यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए आपको बी वन निकालना है, तो B one is equal to होता है two pi A two cross A three divided by A one dot A two cross A three, ये होता है आपका। फिर जैसे आपको बी टू निकालना है तो बी टू आपका हो जाएगा टू पाई और into A three cross A one हो जाएगा यहाँ पे, divided by A one dot A two cross A three. Denominator में सेम रहेगा सब, जैसे कि डिनोमिनेटर में आप देख सकते हैं। फिर B three is equal to आपका क्या हो जाएगा, टू पाई और यहाँ पे हो जाएगा A one cross A two and divided by A one dot A two cross A three. अब देखिए इस फॉर्मूला को याद करने का ट्रिक है। ट्रिक ये है कि जैसे कि वन है तो वन के बाद टू आता है, टू के बाद थ्री आता है, तो आप देख सकते हैं वन टू थ्री। यहाँ पे भी देख सकते हैं टू के बाद थ्री फिर वन, फिर थ्री के बाद वन आएगा, फिर टू आएगा। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, ट्रिक है ये। तो आपको क्या करना है, A one A two A three दिया तो B one B two B three निकालना है। तो यहाँ पे हम देखेंगे फेस सेंटर्ड cubic के लिए हमारा primitive vectors A one A two A three क्या होंगे। ये तो हमें साइड दी हुई है क्यूब की ए, तो हम पहले निकालते हैं प्रिमिटिव वेक्टर्स। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे हमने क्या किया है, इस क्यूब में इस तरीके से थ्री क्या किया है, ऐसे थ्री पॉइंट्स को ऐसे ऐसे मिलाया है। कहाँ पे मिलाया है, हर फेस से, मतलब कि जो इसके आसपास तीन फेस है, एक इस फेस से और एक सामने वाले फेस, ये जो हमारी तरफ आ रहा है ये पीछे वाले फेस नहीं, सामने वाले फेस, ये पॉइंट कहाँ पे, सामने वाले फेस पे है, और ये जो है नीचे वाले फेस पे है। तो इस तीन पॉइंट को हमने मिलाया है और ये हमारा ए वन वेक्टर है, ए टू वेक्टर है और ए थ्री वेक्टर है। इसको हम निकालना चाहते हैं तो हमें प्रिमिटिव वेक्टर्स हमको पता चल जाएगा।
तो देखिए ए वन जो है आपका ए वन वो वाई जेड प्लेन में है, इसको हमने एक्स वाई जेड एक्सिस में ब्रेक कर दिया, तो हमारा ए वन जो है वो वाई जेड प्लेन में है। आप देख सकते हैं ये हमारा जो है वाई जेड प्लेन है, ये, ये, ये वाली लाइन जो है हमारी वाई है और ये वाली ऊपर वाली जेड है। तो वाई जेड प्लेन में है ए वन, तो और ये बीच में है तो इसका मैग्नीट्यूड ए बाई टू होगा। कितना होगा? ए बाई टू। तो A one is equal to हम लिख सकते हैं A by two J plus K. J किसके लिए होता है? जे हमारा वाई के लिए होता है यूनिट वेक्टर, और अगर मान लीजिए आई है तो आई हमारा एक्स के लिए होता है, और के है तो के हमारा जेड के लिए होता है। तो हमारा ये देखिए ये वाई जेड प्लेन में है ए वन, तो वाई जेड प्लेन में है तो एक्स तो यहाँ पे होगा नहीं, एक्स जीरो होगा, मतलब एक्स के लिए यूनिट वेक्टर जीरो होगा। तो हमारा A, A one is equal to क्या हो जाएगा? A by two J plus K, क्योंकि वाई जेड प्लेन में है तो जे प्लस के। फिर सिमिलरली हम ए टू के लिए देखेंगे तो ए टू जो हमारा ये सामने वाला फेस है, ए टू ये पॉइंट है और ये सामने वाला फेस है, तो सामने वाला आप देख सकते हैं ये एक्स है, ये, ये हमारा एक्स है, मैं लिख देता हूँ एक बार, ये हमारा वाई है, ये हमारा जेड है और ये एक्स है। तो ये वाई जेड प्लेन हो गया। अब हमारा ये सामने वाला है तो ये एक्स जेड प्लेन में है, ए टू, ए टू हमारा एक्स जेड प्लेन में, तो एक्स जेड प्लेन के लिए क्या हो जाएगा? A by two I plus K हो जाएगा, आई एक्स के लिए और जेड के लिए के हो जाएगा। फिर सिमिलरली हम ए थ्री के लिए निकालेंगे तो ए थ्री हमारा ये देख सकते हैं आप नीचे इस तरीके से, तो ये एक्स वाई प्लेन में है, तो एक्स के लिए आई होता है और वाई के लिए जे कैप होता है, तो A three is equal to A by two I cap plus J cap. तो हमने सबसे पहले क्या निकाला? प्रिमिटिव वेक्टर्स निकाला है, किसके लिए? Face centred cubic lattice के लिए। तो ये आपको समझ में आया होगा। अब चलिए हम लोग क्या करते हैं, B one B two B three निकालना चाहते हैं, तो B one B two B three कैसे निकलेगा? तो सबसे पहले चलिए बी वन निकालते हैं। तो B one is equal to होगा आपका two pi A two cross A three divided by A one dot A two cross A three. अब देखिए आपको यहाँ पे ए टू और ए थ्री का क्रॉस करना पड़ेगा ऊपर, और नीचे A one dot A two cross A three करना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, चलिए ये नीचे देखिए सब में सेम है, तो सबसे पहले हम इसको निकाल लेते हैं और इसको हम वॉल्यूम ऑफ द सेल कहते हैं, इसको हम वॉल्यूम ऑफ द सेल कहते हैं, A one dot A two cross A three. तो A two cross A three हम कैसे निकालेंगे, जैसे ए टू यहाँ पे वैल्यू दी हुई है और ए थ्री की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है, तो हम दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने किया हुआ है A two cross A three. तो देखिए आप यहाँ पे ए टू कितना है, ए बाई टू, आगे हम गिनती है मतलब कि ए बाई टू कॉन्स्टेंट हमारा, और यहाँ पे भी ए बाई टू है, तो कांस्टेंट कांस्टेंट का मल्टीप्लाई होके ए स्क्वायर बाई फोर हो जाएगा। और इसको हम लोग वेक्टर के मेथड से सॉल्व करेंगे, तो दैट मीन्स आई जे के हम ऊपर लिखते हैं, फिर आई में यहाँ पे क्या है वन है और जे यहाँ पे नहीं है तो ज़ीरो, और के यहाँ पे वन है, इस तरीके से लिखेंगे। फिर यहाँ पे भी आई वन है, जे वन है और के नहीं है तो ज़ीरो, इस तरीके से हमने A two cross A three लिखना है।
डिटर्मिनेंट में। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर बाई फोर पहले से रहेगा और इस तरीके से ये गायब हो जाता है अगर हम आई के लिए करते हैं तो ये और ये, तो आई और यहाँ पे हो जाएगा जीरो इंटू जीरो और यहाँ पे माइनस वन, फिर माइनस में होता है जे, जे माइनस में होगा, फिर उसके बाद यहाँ पे ये और ये गायब हो जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा वन जीरो ज़ा जीरो, फिर वन वन ज़ा माइनस वन, इस तरीके से। फिर उसके बाद प्लस के होता है तो ये और ये गायब, तो वन वन ज़ा वन और वन जीरो ज़ा जीरो, ये हमने सॉल्व किया। तो ए स्क्वायर बाई फोर यहाँ पे हो जाएगा माइनस आई और यहाँ पे माइनस माइनस प्लस जे और यहाँ पे प्लस के। तो ये हमने क्या निकाला, A two cross A three निकाला। तो A two cross A three हमने निकाल लिया, हम ऊपर वैल्यू रख सकते हैं A two cross A three की। तो चलिए यहाँ पे वैल्यूज़ को रखते हैं। B one is equal to क्या हो जाएगा, टू पाई, और A two cross A three हमारा क्या है, A square by four minus I cap plus J cap plus K cap, ये आपने निकाला और डिवाइडेड बाई दिस. तो इसकी वैल्यू भी चलिए निकाल लेते हैं, A one dot A two cross A three. तो A one dot A two cross A three हमारा क्या हो जाएगा, A one dot A two cross A three. Simple है ये, हमें क्या करना है, ए वन की वैल्यू से इसका डॉट प्रोडक्ट करना है। तो ए वन है हमारा A by two J plus K, तो A by two J plus K, J cap plus K cap बोलना चाहिए हमको। और यहाँ पे A square by four minus I cap plus J cap और प्लस के कैप, इस तरीके से आपको करना है। अब देखिए इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा A cube by eight, simple A cube by eight. अब यहाँ पे आई नहीं है तो आई जीरो हो जाएगा और जे डॉट जे हमारा होता है वन, के डॉट के हमारा होता है वन। तो यहाँ पे ये हो जाएगा ए क्यूब बाई एट और यहाँ पे इंटू टू, तो ये टू से जाएगा तो फोर बचेगा, यानी ए क्यूब बाई फोर। तो ये आपका वॉल्यूम है। वॉल्यूम आपका कितना आ गया, ए क्यूब बाई फोर, यानी कि नीचे आप हमेशा A cube by four put करेंगे इस केस में, A cube by four, A cube by A cube by four. तो इस तरीके से आपका ये वॉल्यूम निकल आया। तो बस हमको अब नहीं निकालना पड़ेगा दोबारा इसका। तो अब चलिए यहाँ पे पुट करते हैं ए क्यूब बाई फोर। तो B one is equal to हमारा क्या आ जाएगा, टू पाई। अब यहाँ पे देखिए फोर से फोर कट जाएगा, ए स्क्वायर आपका एक, एक पावर नीचे बचेगा, तो ये टू पाई बाई ए और यहाँ पे minus I cap plus J cap और प्लस के कैप, इस तरीके से बी वन आ गया। चलिए जल्दी से बी टू भी निकाल लेते हैं। तो B two is equal to क्या होगा, टू पाई और यहाँ पे होता है A three cross A one, A three cross A one and divided by A one dot A two cross A three, simple. तो अब देखिए A three cross A one हमको निकालना पड़ेगा, नीचे वाली वैल्यू तो हमको पता है, ए क्यूब बाई फोर हमने वैल्यू निकाल ही लिया था भाई, वैल्यू हमने ए क्यूब बाई फोर निकाल लिया था वो पता है। ऊपर A three cross A one निकालना है, तो देखिए A three cross A one हमने निकाला हुआ है, A three cross A one, आप वैल्यूज़ को मैच करिए पहले, ए थ्री की वैल्यू ए बाई टू और ए वन की वैल्यू ए बाई टू यहाँ पे आगे है, तो A by two A by two A square by four हो जाएगा। फिर आई जे के आपको ऐसे लिखना है। अब देखिए ए थ्री में आई की वैल्यू वन है, जे की वैल्यू वन है, के नहीं है तो के ज़ीरो। फिर ए वन में देखिए तो ए वन में आपका क्या है, आई नहीं है तो ज़ीरो हो जाएगा, जे है आपका वन और के है आपका वन। फिर आप मल्टीप्लाई करेंगे जल्दी से इसको, तो ए स्क्वायर बाई फोर और यहाँ पे इसका डिटरमिनेंट वैल्यू निकालेंगे तो आपको मिलेगा A square by four I minus J plus K. बहुत ही सिंपल है ये। तो A three cross A one भी आपने यहाँ पे निकाला, टू पाई इंटू और यहाँ पे क्या आया ए स्क्वायर बाई फोर और क्या आएगा I cap minus J cap plus K cap, ऐसे आपको लिखना है। फिर उसके बाद नीचे आपका क्या है A cube by four, volume आपको पता है, इसको सॉल्व करिए तो आपको मिल जाएगा टू पाई और यहाँ पे ए स्क्वायर कट जाएगा, नीचे एक बचेगा, एक ए बच जाएगा नीचे, तो two pi by A I cap minus J cap और प्लस के कैप। ये आपने निकाल लिया बी टू। चलिए बी थ्री भी निकाल लेते हैं, तो बी थ्री भी निकालते हैं। तो बी थ्री क्या होगा आपका टू पाई और यहाँ पे A one cross A two हो जाएगा, A one cross A two और divided by A one dot A two cross A three. तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू पाई और A one cross A two की वैल्यू क्या है, A one cross A two की वैल्यू आपने निकाली है, यहाँ से वैल्यूज़ को मैच करने के बाद में वैल्यूज़ को आप मैच कर लीजिए एक बार। तो आई यहाँ पे स्क्वायर बाई फोर हो जाएगा भाई A one cross A two से, तो आई जे के हम लिखेंगे ऊपर, फिर ज़ीरो वन वन, ठीक है, फिर वन ज़ीरो क्योंकि यहाँ पे जे जीरो है, फिर के, फिर इसकी वैल्यूज़ को हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा A square by four I plus J minus K, A square by four I cap plus J cap minus K cap, और नीचे आपको मालूम है ए क्यूब बाई फोर होगा। फिर इसको आप कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे बचेगा आपका टू पाई अपॉन ए और I cap plus J cap minus K cap. तो ये आपने क्या निकाल लिया, ये आपने निकाल लिया बी थ्री भी। तो ये बी थ्री है आपका, ये आपका है बी टू और ये आपका बी वन है। तो यहाँ पे हमने B one B two B three निकाला है किसके लिए, एफ सी सी के reciprocal lattice के लिए, reciprocal lattice वेक्टर आपने निकाला है एफ सी सी का। अब देखिए यहाँ पे जो B one B two B three आया है उसका जो समझ लीजिए जो प्रिमिटिव वेक्टर है वो एक तरीके से आपका मैच कर रहा है बी सी सी से, बॉडी सेंटर्ड cubic lattice से। और हमने पिछले वीडियोस में देखा था कि जब हम बी सी सी का निकालते हैं तो वो एफ सी सी से मैच करता है, उसका reciprocal lattice वेक्टर। तो इन दोनों को आप याद रखेंगे, ये भी एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो इस वीडियो में इतना रखते हैं, आगे के वीडियोस में हम लोग कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.